So hello everyone, welcome back to my channel Rankers Bseb. तो देखिए Rankers Bseb पे आपका स्वागत है। आज पढ़ने वाले हैं ओ सदानीरा का VVI question, वो भी पार्ट वन। तो अभी तक में मैंने Hindi का बहुत चैप्टर खत्म किया है, ऑब्जेक्टिव Subjective प्लेलिस्ट में मिल जाएगा मेरे दोस्त। और आपका जो है ऑल चैप्टर्स का ऑल क्लासेस के लिए ट्वेल्थ के लिए पढ़ना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट सबका है, जाइए लीजिए। और Google पर Search करके Rankers Bseb इस तरह Search कीजिए और वहाँ पर PDF आपको मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। आते हैं हम अपने मुद्दे पर। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए ओ सदानीरा का, हम लोग क्या ओ सदानीरा का फर्स्ट क्वेश्चन देखने वाले हैं। देखिए क्या है फर्स्ट क्वेश्चन, चंपारण क्षेत्र में बाढ़ की प्रचंडता, जो चंपारण जो क्षेत्र है उसका बाढ़ जो आ गया है, अभी भी बाढ़ है जब हम वीडियो बना रहे हैं, ठीक है। तो बाढ़ की प्रचंडता बढ़ने के क्या कारण है या चंपारण क्षेत्र में बाढ़ आने के प्रमुख कारण क्या है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन को घुमा के पूछा जाता है और इसमें बहुत बहुत आपको ऑब्जेक्टिव भी निकलेगा, तो आप लोग देखिए। अब देखिए कौन सा निकल रहा है ऑब्जेक्टिव Subjective. तो चलिए हम लोग फुल स्क्रीन पे ले लिए हैं क्वेश्चन को। अब हम लोग देखने वाले हैं क्या क्या निकलता है इसमें। अब देखिए क्या इसमें कहा गया है, इसमें कहा गया है चंपारण क्षेत्र में बाढ़ की प्रचंडता बढ़ने के क्या कारण है या चंपारण क्षेत्र में बाढ़ आने की प्रमुख कारण क्या है। ये भी पूछ सकता है या भी ये भी पूछ सकता है, ठीक है। अब देखिए पहले इस क्षेत्र में नदियां के आसपास विशाल जंगल हुआ करते थे। जो इस क्षेत्र में नदियां रहते थे ना चंपारण क्षेत्र में, पहले नदी जो रहता था जिसमें पानी रहता है, नदी तालाब हुआ, तो उसमें उसके बगल अगल में बहुत सारे जंगल रहते थे, ठीक है। अब देखिए जारों में पानी रुक रहा, मतलब रुका रहता था। ये जो यहाँ पे क्या होगा, आकार होगा, छूट गया, यहाँ पे रुका रहता था। जारों में क्या था, अच्छा सॉरी देखिए कुछ मिस्टेक हो गया। अब देखिए यहाँ से फिर शुरू शुरू से हम लोग बता देते हैं आपको, एक बार एक बार मिस्टेक हो चुका है, एक बार शुरू से बता बता देते हैं एक बार। देखिए क्या है फर्स्ट क्वेश्चन, चंपारण क्षेत्र में बाढ़ की प्रचंडता बढ़ने के क्या कारण है। ये तो ये पूछ सकता है या आपका ये पूछ सकता है, यहाँ से देखिए यहाँ से पूछ देगा, या ये पूछ देगा चंपारण क्षेत्रों में बाढ़ आने की प्रमुख कारण क्या है, तो कोई भी पूछेगा। अब देखिए पहले क्या था, पहले इस क्षेत्र में, पहले जो चंपारण क्षेत्र था, इस क्षेत्र का मतलब चंपारण क्षेत्र, पहले चंपारण क्षेत्र की नदियों के आसपास विशाल जंगल हुआ करते थे। नदी जो थे इसके आसपास क्या था, विशाल जंगल, बड़ा जंगल हुआ करता था। तो इसके लिए देखिए जिसकी मतलब अच्छा सॉरी जिनकी जड़ों में क्या, जिनकी जड़ जो होता है, जड़ जन समझते हैं, जमीन के अंदर जो रहता है पेड़ पौधे का, उसको जड़ बोलते हैं। जड़ों में पानी रुका रहता था, पानी क्या जाता था, रुका रहता था। यहाँ क्या होगा, रुका होगा, आकार छूट गया, ठीक है, रुका रहता था, ठीक है। बाढ़ के प्रभाव को भी ये विशाल वन, ये जो विशाल जंगल था, वन मतलब क्या होता है, जंगल, रोक लेते थे। ये जो बाढ़ का प्रभाव भी होता था ना, तो ये जंगल क्या करते थे, अपना जड़ों से पानी को रोक लेते थे, तो ये बाढ़ नहीं होता था। लेकिन लेखक के अनुसार पिछले छः सात सौ साल साल में चंपारण से गंगा तक फैला हुआ यह विशाल वन कटता चला गया है। ये क्या हो गया है, छः से सात साल जो पीछे लेखक बताते हैं, इसमें 600 से 700 साल पीछे यदि देखा जाए तो पहले पे था, लेकिन 600 से 700 पहले मतलब साल क्या हुआ, कटना स्टार्ट हो चुका है। अब धीरे धीरे जंगल कट गए हैं। और उसके बाद आगे देखिए अब क्या है, विशाल वन क्या हो गया, कट गया है और परिणाम स्वरूप बाढ़ की प्रचंडता बढ़ती गई। वो जो पानी जंगल जो होते थे, वन जो होते थे, विशाल वन, विशाल झाड़ियाँ, वो जो पानी रोक लेते थे उसका जड़, अब क्या होता है, पानी नहीं रोक पाते हैं। इसके कारण क्या होता है, बाढ़ आ जाता है। तो ये क्वेश्चन कैसा लगा आप अपना बताइए कमेंट सेक्शन में। अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है आपका। सेकंड क्वेश्चन है इतिहास की कीमियाई प्रक्रिया का क्या आशय है। अब देखिए इतिहास की कीमियाई प्रक्रिया की क्या आशय है, ये आपका सेकंड क्वेश्चन है ओ सदानीरा चैप्टर का। अब देखिए इसका उत्तर देखने वाले हम लोग। लेखक के अनुसार चंपारण क्षेत्र, ये जो चंपारण क्षेत्र होता है उसमें ज़्यादा बाढ़ आता है, ठीक है। लेखक के अनुसार चंपारण क्षेत्र में बसने वाले लगभग सभी वर्ग, राजा से लेकर दास वर्ग, दास मतलब जो होता है नौकर, मतलब जो कि अपना ये अपना ये करते हैं, राजा के यहाँ रहते हैं, नौकर करते हैं, या ये छोटा जात, इसको हम लोग दास बोलते हैं, ठीक है। दास तक सब सबके सब चंपारण से बाहर से आकर बसे। ये क्या था, ये देखिए फिर से एक बार लाइन को पढ़ के एक बार फुल एक्सप्लेन कर लेते हैं। देखिए क्या कहा गया है इसमें लाइन में, आपका क्वेश्चन था इतिहास की कीमियाई प्रक्रिया का क्या आशय है। इसका उत्तर लिखा गया है, लेखक के अनुसार चंपारण क्षेत्र में बसने वाले लगभग सभी वर्ग, सभी वर्ग मतलब राजा हुआ, छोटे से वर्ग मतलब होता है जाति, छोटा से छोटा लेके बड़ा से बड़ा तक, ठीक है, जैसे राजा से लेकर दास वर्ग तक सबके सब चंपारण से, चंपारण के बाहर से आकर बसे। कहाँ कहाँ से आकर बसे, चंपारण के बाहर से आकर बसे। चालुक्य वंशीय, क्या है चालुक्य, पहले जो चालुक्य वंशीय था, चालुक्य वंशीय राजा सोमेश्वर पुत्र विक्रमादित्य के सेनापति राजा नाजदेव, क्या है राजा नाजदेव ने यहाँ कर्नाट वंश की नींव डाली। यहाँ जो है कहाँ पे, यहाँ का मतलब हो गया चंपारण क्षेत्र, चंपारण क्षेत्र में कर्नाट वंश की नींव डाली, मतलब शुरुआत की। नींव डालना मतलब शुरुआत करना, नींव डालना मतलब क्या हुआ, शुरुआत करना। किसका शुरुआत की, कर्नाट वंश का। कौन किया, ये राजा नाजदेव ने। यहाँ क्या किया, यहाँ पे मतलब यहाँ का मतलब हो गया आपका चंपारण क्षेत्र में आपका कर्नाट वंश की नींव डाली, शुरुआत की। इसी तरह अंग्रेज, इसी तरह अंग्रेज ठेकेदार, पश्चिमी भारत के जमींदार, दक्षिणी बिहार और पूर्वी बिहार से विस्थापित विभिन्न क्या है, विभिन्न श्रमशील, श्रमशील मतलब मेहनती वर्ग यहाँ आकर बसे या बसाए गए। यहाँ आकर कहाँ आके, पश्चिमी, यहाँ पे क्या है चंपारण में, चंपारण में आके बसे, चंपारण में आके क्या हुए, बस गए। कौन सब, यहाँ देखिए दक्षिणी बिहार और पूर्वी बिहार, ये सब क्या, ये सब सब क्या है, विस्थापित विभिन्न श्रमशील वर्ग, श्रमशील मतलब मेहनती वर्ग यहाँ पे आके बस गए, ठीक है। अतः भिन्न रक्त और भिन्न संस्कृति के लोगों ने क्या हुआ, लोगों ने एक दूसरे से लंबे समय तक प्रभावित प्रेरित होकर एक साझी संस्कृति, एक साझी संस्कृति का निर्माण किया। तो लोगों जुट के, मतलब लोग अपना दोस्त बन के एक साझी संस्कृति का निर्माण किया। एक साझी संस्कृति का निर्माण मतलब उसका समझ जाइए आविष्कार हो गया वो संस्कृति का। इसे ही लेखक इतिहास की कीमियाई प्रक्रिया कहते हैं। वो जो जितने श्रमशील व्यक्ति बसे हुए थे कहाँ पे, चंपारण में, तो ये जो चंपारण में जितने भी आपका श्रमशील व्यक्ति बसे हुए थे, तो इसी को क्या हुआ, ये जो अपना एक संगठन बना लिया, क्या बना लिया, एक संगठन बना लिया, एक दूसरे से लंबे समय तक प्रभावित प्रेरित होकर, प्रभावित होकर प्रेरित होकर मतलब उससे मोटिवेट होकर एक संगठित बना लिया सब मिलके। इसे ही लेखक इतिहास की कीमियाई प्रक्रिया कहा जाता है। इसे ही क्या बोलते हैं, इतिहास की कीमियाई प्रक्रिया। अब चलते हैं हम लोग थर्ड नंबर क्वेश्चन की ओर। थर्ड नंबर क्वेश्चन आपका क्या है, देखिए ये आपको नाइन्थ और टेंथ का भूगोल में भी पढ़ना था, मतलब ज्योग्राफी में भी पढ़ना था। अब देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है धंगर शब्द का अर्थ क्या होता है। देखिए धंगर शब्द मूलतः दक्षिण बिहार, दक्षिण बिहार मतलब अब हो गया बिहार से ही झारखंड निकला है, तो अब दक्षिण बिहार मतलब हो गया झारखंड, दक्षिण बिहार। अब देखिए क्या हुआ, यहाँ देख लीजिए फिर से एक बार देख लीजिए, धंगर शब्द का क्या अर्थ है। धंगर शब्द मूलतः दक्षिण बिहार जो कि अब झारखंड के नाम से जाना जाता है कि औरों, औरों एक आदिवासी जो है जाति को बोलते हैं, औरों जाति होता है, ठीक है, औरों आदिवासी समुदाय के शब्द है। ये क्या है धंगर, ये उड़ों जो है दक्षिणी बिहार के उड़ों मतलब आदिवासी समुदाय के शब्द का अर्थ है, जिसका अर्थ होता है भारे का मजदूर। आपसे पूछ देगा ऑब्जेक्टिव में धंगर शब्द का अर्थ क्या होता है, तो आप लोग क्या पूछिएगा, भारे का मजदूर, भारे का मजदूर। अब चलते हैं हम लोग चौथा नंबर क्वेश्चन पे, किसका, चौथा नंबर क्वेश्चन पे। अब देखिए चौथा नंबर क्या है मेरे दोस्त, अब देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन आपका है, गंगा पर पुल बनाने में अंग्रेजों ने क्यों दिलचस्पी नहीं ली। गंगा पे पुल बनाने में अंग्रेज जो थे वो क्यों दिलचस्पी नहीं रखा। अब देखिए पढ़ते हैं हम लोग इसका आंसर पढ़ते हैं। देखिए ये आपका उत्तर हो गया, यहाँ पे देख लीजिए। अब हम लोग पढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ कहा गया उस समय दक्षिण बिहार में, दक्षिण बिहार का मतलब आप लोग जान गए हैं, उसको हम लोग झारखंड बोलते हैं। यहाँ देखिए दक्षिण बिहार का मतलब क्या हो गया, झारखंड हो गया, ठीक है। अब देखिए उस समय दक्षिण बिहार में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत संबंधी विचारधारा काफ़ी फैल चुकी थी। मतलब अंग्रेजों के खिलाफ इसे सब समझ गए थे, ये अंग्रेज हैं, ये कुछ गड़बड़ सड़बड़ करते हैं, तो ये पूरा ये हो गए थे, विचारधारा पूरा काफ़ी फैल चुका था, ठीक है। अंग्रेज नहीं चाहते थे कि दक्षिण बिहार के ये बागी विचार उनके निरापद राज में भी फैले, वो नहीं चाहते, वो तो तेजी से फैल रहा था ये सब बात, जो अंग्रेज हैं ऐसे ऐसे कर देते हैं, ये ले लेते हैं, वो ले लेते हैं, तो ये अंग्रेज दिमाग लगाया जो ये आगे तक नहीं फैलने दे, इसलिए अब पढ़ते हैं आगे देखिए क्या है।
विचार क्या क्या उनके निरापद राज्य में भी फैले, क्या है निरापद राज्य में भी फैले, जिससे उनके भारी मुनाफे वाले व्यापार और एक छत्र राज्य में कोई खलल पैदा ना हो। क्यों नहीं फैलाना चाहता था? क्योंकि उस व्यापार करता था वहाँ पे, उस राज्य में व्यापार में उसका कोई मतलब ये ना हो, बाधा ना पड़े, इसलिए वो नहीं चाहता था। इसलिए उन्होंने गंगा पर पुल बनाने के दिलचस्पी, गंगा पे पुल बनता तो लोग इधर से उधर जाते, इधर से उधर जाते तो उसका बात फैल जाता, बात फैल जाता, इसका व्यापार रुक जाता, सब कुछ रुक जाता अंग्रेजों का, इसलिए ये नहीं ऐसा चाहते थे, समझ रही है। तो ये इसलिए आप क्या क्वेश्चन क्या था आप लोग तो जाने ही हैं। क्वेश्चन था गंगा पर पुल बनाने में अंग्रेजों ने क्यों दिलचस्पी नहीं ली, समझ गए। अब देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन पे आते हैं और लास्ट नंबर क्वेश्चन है जो कि बेहतरीन क्वेश्चन है। पांचवा नंबर क्वेश्चन है पुंडलिक जी कौन थे। अब देखिए उसका उत्तर यहाँ पे दिया गया है, पुंडलिक जी कौन थे। अब देखिए गंगा क्या सॉरी गांधी जी ने गांधी जी ने भितरवा, क्या है एक गांव का नाम है भितरवा गांव के आश्रम विद्यालय में बच्चों को शिक्षा देने के लिए खेल गांव के पुंडलिक जी को 1917 में बुलाया था। अब देखिए यहाँ पे तीन तीन ऑब्जेक्टिव निकल रहा है। अब वहाँ पे आपको बताया, मतलब क्वेश्चन पूछेगा पुंडलिक जी कौन से गांव के थे, मतलब कहाँ शिक्षा देने के लिए गए थे, तो यहाँ पे आपको देना पड़ेगा भितिहरवा गांव। कौन देना पड़ेगा? भितिहरवा गांव। उसके बाद बताना पड़ेगा यहाँ पे देखिए अब है तो कब बुलाया गया था पुंडलिक जी को, तो 1917 ईस्वी में। अब ये पूछ देगा गांधी जी ने भितरवा भीति क्या है भितिहरवा गांव में किसको बुलाया था शिक्षा देने के लिए, तो बताना पड़ेगा आपको पुंडलिक जी को। क्या बताना पड़ेगा आपको, देखिए अच्छा तरीका से देख लेते हैं एक बार। आपको क्या बताना पड़ेगा, आपको बताना पड़ेगा पुंडलिक जी को। क्या बताना पड़ेगा, पुंडलिक जी को बुलाए थे। कब बुलाए थे, 1917 ईस्वी में बुलाए थे। कौन बुलाए थे, तो गांधी जी बुलाए थे। गांधी जी कौन सा गांव बला मतलब बुलाए थे, तो ये आपका भितिहरवा गांव बुलाए थे। तो ये देखिए कितना ऑब्जेक्टिव बन रहा है। वे वहां के बच्चों को शिक्षा देने के साथ साथ गांव वाले के मन में से अंग्रेज हुकूमत का भय भय की भी निकालने वाले मतलब निकाल रहे थे। ये जो पुंडलिक जी थे, पहले लोग अंग्रेज से बहुत डरा करते थे, अंग्रेज का नाम सुन के लोग हड़कंप हो जाते थे, मतलब डर जाते थे, पूरा भयभीत हो जाते थे। ये जो पुंडलिक जी थे ये तो पढ़ाते थे पढ़ाते थे और अंग्रेज के ऊपर मतलब इसका भय हटा रहे थे हमारे हिंदुस्तानी जितने भी लोग हैं उसके लिए। वो कौन गाँव में, भितिहरवा गाँव। तो ये वीडियो कैसा लगा बताइए कमेंट सेक्शन में। फिर मिलते हैं आपसे अगले वाले वीडियो में। और हम लोग ने अभी तक सभी Subject कवर कर चुका है, कर चुका हूँ, ठीक है। तो आप लोग प्लेलिस्ट जाके चेक कीजिए, वहाँ पे आपको डे बाय डे वहाँ पे प्लेलिस्ट को क्या अपडेट किया जा रहा है वहाँ पे जाके देखिए। फिर मिलते हैं आपसे अगले वाले वीडियो में।